वनंदवार क्रिस्टलholders भाते हैं जब क्रिस्टल बनाने में कीसमें का साइज आ रेडियाई बहुत ही कम हो इसके तुल्णा में इनाेट के तुल्णा में तो अगर ket iron का radii बहुत ही चोटा होगा, जैसा कि हम देख सकते हैं, कि ket iron का radii बहुत ही चोटा है, यह ket iron, इसका radii बहुत ही चोटा है, और इसके comparison में जो N.I.N. यूज किया गया हूँ, उसका size अगर बहुत बढ़ा हो, पर एक्जम्पुल हम यह ले ले लें कि यह जो एनाइन यूज़ किया गया है उसका साइज बहुत बड़ा है तब इससे क्या अंतर क्या आएगा कि जैसे ही दो एनाइन इस केटाइन के चारों तरफ अरेंज होंगे तो यह क्रिस्टल जब फॉर्म करेगा यह लीनियर वे में आगे बढ़ता चला जाएगा जब इस तरह के रेद्याइड डिफरेंस वाले केटाइन और एनाइन के बीच में क्रिस्टल फॉर्मेशन होता है तो उस case में जो crystal बनता है वो कहलाता है one dimensional crystal और ये one dimensional क्यों कहलाता है क्योंकि यहाँ पर जो arrangement होता है capable एक dimension में exist करता है और जब एक dimension कोई arrangement exist करेगा तो उससे क्या होगा कि ये जो atom का array होगा वो one dimensional होगा one dimensional या linear होगा नॉर्मली इस तरह के crystal step बनते हैं जब radii का ratio r plus by r minus 0.155 से कम हो और जब 0.155 से कम हो तो हमें पता है कि उस case में जो catines और anions उनके coordination number होते हैं 2 तो नॉर्मली इस case में जो coordination number आता है वो है crystal में 2 तो किसी भी एक catines के चारों तरफ दो anion arrange होंगे या किसी एक anion के चारों तरफ दो catines arrange होंगे तो यह जो arrangement है यह linear type का arrangement है और इस तरह से solid बनता है वो कलाता है one dimensional solid और इसका सबसे अच्छा एक्जाम्पल है be f2 beryllium fluoride